गुर्देव याति किसी व्यक्ति के साथ बहुसते लोगों ने खुब अनुचित किया हूँ, किसी ने दोखा दिया हूँ, तो ऐसा व्यक्ति जो है डिप्रेशन में चला जाता है, और काफी समय बीतने के बाद भी वो चीजे रह रहकर याद आने से और प्यूड़ा होती है, तो यह जो डिप्रेशन हो रहा है, क्यों हो रहा है, और कैसे इन सब से बाहा निकल कर सांती प्राप्ट कर सके हैं। तो जाते समय तो यह सारी पता चलती है, पूरा कर पूरा जो है, सब धोका ही दो है, पूरा स्वप्न मात रहें, वास्तविक ज्यातर है तो कुछ और है, लेकिन उतना डीप कोई जाय तो पता चले, तो कोई किसी को धोका देगा, यह तो आप समझ लिजे कि धोका देंगे, सबी दोका देंगे, इसमें हमको भी दोका देते हैं, कितनी बार हम वीडियों बताते हैं कि दोका दे के चले गए, अभी लेटेस दी था, वो तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं ही, लेकिन हाँ, अपने आपको ऐसा कर लीजिए कि आपको कोई दोका दे ना फिर, जैसे हम साधय आते हैं, कि बहुत प्रहम प्रहम से, बहुत प्रह Алекс, साथल कृशाश, वो फिर बात में गृरू आयों के साथ द्रोह करना, गृू के साथ द्रोह करना, थोका दे के जाना, गृृ رव प्तांग बुला, इस सब सभी करते हैं, बहुत सारे साधय आये गये हैं, तो मैं कि जबाधियात्म ओरागैंद तो संसार में को नहीं हूरागा। 放फिया आपको दोका देता हैं। ऐसे बहुत रेयर केसे में ग calendar में भी प्रेम कोहरा झाल देख करता हैं। लेकिन प्रेम उतरता है जब और शुमार उतरता है। वास्तविक जिसको प्रेम बोला जाता है तो वो तो तब ही उतरता जब इशर उतरता है बाकी और प्रेम नहीं होता कहीं पर भी वहाँ पे तो सिर्फ परिस्तिती वश प्रेम होता है कि परिस्तिती जैसी है उसके अनुरूप आप तो जैसे आप आपका बच्चा है मान लीजी तीक है आप बड़ा प्रेम कर रहे हैं अभी वो आपके चीजों पर आरोपित होना शुरू हो जाए आपके विरोध में चला जाए आप उसको समहल रहे हो आपको सही चलाना चाह रहे हो लेगिन वो अपनी अलग यात्रा में जाना चाहता है तीक है वो भी आप से प्रेम करता था बहुत आप भी प्रेम करते थे लेगिन जैसे ही दोनों के मद्ध में ये होगा कि मेरी यात्रा में वाधक हो रहा है तो प्रेम पीछे सरकता चला जाए चीक है एक अजीब सा रोश आ जाएगा अजीब से बिश्मनी टाइप की भीतर मैसूस होना शुरू हो जाएगी घुटन से मैसूस होना शुरू जाएगी तो अगर आपने उस व्यक्ति से प्रेम किया तो यह कैसे हुआ वह अपने बाप को गाली देना शुरू कर देगा बेटा बाप की अत्या कर देगा बाप बेटे के अत्या कर देगा ऐसे बहुत सारे कैसे देखने को मिलते हुए प्रॉपर्टी नहीं देरे साले को मार डलो खत अपपिटल में जाके या इतने जिया कर देते हैं या कुछ भी तो ऐसा प्रेम जब उपलब्ध नहीं है तो निश्चित रूप से वो जो धोका है वो प्रेम का आबरन वोड के आयो है तो इसको समझना चाहिए तो सभी धोका काता है हमने खाया आपने खाया आपने खाया इसमें डिप्रेशन में जाने अले हैं, लेकिन अब होता किया है, कि जिस लेविल पे, जिस स्तर पे उस साधक को या उस व्यक्ति को, संसरेगेती को दोका मिला होता है, वहां पर उसको बहां नहीं होता है, कि यहां पर मुझे दोका मिलेगा, तो इसलिए आगहात लगता है, उसको बहुत गहरा, क्योंकि बहुत गहरे जुड़ा होता है तो अब जैसे मान लेजे, एक उधारान सुरूप मैं अपने सादकों को दोखा देता हूँ, ठीक है तो सामने साद में प्रेमी प्रेमी रहता हूँ और पीछे-पीछे मैं उनको काटने में लगा होता हूँ कि कैसे इसको काट लिया जाए और बाद में सादक को पता चले, मान लिजे साल भर बाद, दो साल भर बाद कि अरे यार गुरून दोखा दे रहा था दो साल से मेरे को ना मुझे साधना से का रहा था, ना मुझे कुछ शक्ति दे रहा था, मेरे से पैसे लूट रहा था, और मेरे को बुला ले था था, कि भी या शिवरे रेंच को यह करो, फिर मुझे अपने पैसे साना जाना पड़ता था, इनकी वावा ही हो जाती थी, हमें दो कुछ मिलता न बाद में फिर ये लगा अगर एक गुरू ना दोका दे दिया तो इसका मतलब ये सब कुछ भी धोका ही है ना गुरू भी धोका देने के लिए बैठा है लेकिन गुरू से देख्शा लेने के साथ ही साधक ये अथोरिटी देता है कि गुरु तुम मेरे साथ कुछ भी कर सकते हो तुम गुरु हो तुम जितना जगत है यह सब मेरे से छीन सकते हो मुझको तुम अपने आप से भी छीन सकते हो लेकिन तुम्हारा जो करता हुए वो जरूर करना क्या? वो जरूर देना तो हमारा भी वही करता हुए, हम सब छीनेंगे, पूरा धोका देंगे, हर चीज के अथारिटी है मेरे पास, या हर गुरू के पास, हम सब छीनेंगे, तो में बचा बचा कर नहीं चल लेंगे, थोड़ा सा गुम मतलब नहीं, जितना निकट आता जाओगा, उतना तुमारा छ हिंता चला जाएगा, इसलिए मैंने बूला पहले कि गुरू के निकट ज्यादा नहीं आना चाहिए, किसी भी साधक को, उस साधक को आना चाहिए, जो साधक, सब कुछ लुटाने की यात्रा है, सब कुछ मतलब सब कुछ, कपड़ा, लत्ता, पैसा, मान, सम्मान, गदी, मता, पिता, ये दुनिया, इश्क, शरीर, मन, मन की उंदर की सारी कचरे वाली भावनाएं, गुरू को इज्यत करना, ये सब तुमारा चील ले, ऐसी इस्तिती में साधक को रहना चाहिए, कि मेरा सब लुट जाए, तो साधक को गुरू का सामित पे करना चाहिए, निकट आ चाहिए, उस साधक के लिए बहुत अच्छा है, जो मुक्ति की आतरा पे है, उस साधक के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, जो साधक माया की आतरा पे है, जिसको सब कुछ सेटल करके चलना है, सेट करके चलना है, मैनेज करके चलना है, तो वो साधक जो अपने गुर कि उसको धोका मिलेगा तो जब पहले से प्रिपेर रहेगा तो इतना अगहात नहीं लगेगा लेकिन होगा क्या कि जब कोई दो व्यक्ति परसपर संबंद में होंगे और यह मान के चलेंगे कि धोका मिलेगा तो परसपर संबंद में कहां रह पाएंगे वो तो डाउट करे रहेंगे न हमेशा तो यह वैचारिक दरश्टी कोंड रहेगा यह संसारिक दरश्टी कोंड रहेगा तो वह कभी भी प्रेम का या मित्र का संबंद कभी संसारिक दरश्टी से संसारिक विचार कभी भी लेकर नहीं चल पाएंगे। लेकिन हाँ अगर वह आध्यात्मिक दृष्टी से चलें तो एक सजगता बनाकर चलने के लिए बूला जाता है। कि सजग रहें, प्रेम में रहें, बस वो द्रिष्टा बना के चलें, तो जब द्रिष्टा आपका बना रहेगा, तो आपको धोका भी मिलेगा, तो उसको वेलकम करोगे हस्ते हुए, और धोका नहीं भी मिल रहा होगा, प्रेम मिल रहा होगा, तो भी उसके लिए बड़े हस् और प्रेम से क्या लेना देना है यह संसारिक दृष्टी जब उसकी बनी रहेगी वैचारिक संसारिक की रहती है बाधिक संसारिक की रहेगी हम आध्यात्मिक की बात कर रहा है आध्यात्मिक का दृष्टा जब रहता है उसको यह वेक रहता है सदैव योगी रहता है योगी तो ईदिक एक अवीर्णिसमे रहता है। लेकिन जो योगी उता है, उसका आत्म जागरत्य रहता है। наша लोह जागरतीा है तो जब आत्म जागरती है तो योवे play, वहां दूनों समय ही जागा हुए चगढखा हुआ . उसको कोई बरगला नहीं सकता है उसको कोई जुटला नहीं सकता है उसको दोका नहीं दे सकता है उसका रिमोट कंट्रॉल उसी के हाथ में होता है दूसरी के हाथ में नहीं होता है कि कोई भी आकर उसको बहला पुसला के सिगरेट पिला दिदारू पिला दे अक्रोध करवा दे या हेंकार पर चड़ा के उपर से नीचे गिरा दे उस योगी को नहीं तपस्पी को नहीं किरा सकता है ऐसे संसारिक साधक को ये करना चाहिए कि अपना संबंद किसी से ना बनाए अगर उसको दोके से डर लगता है तो ठीक है और संबंद बनाना है तो अपने गुरू से बनाए या इश्वर से बनाए अगर वो बनाने की छमता है तो क्योंकि संसारिक दृष्टी है ना तो ना गुरू से पाएगा ना इश्वर से बना पाएगा तो उसके लिए उपाय सबसे बेस्ट तो यही है कि वही है अपना सम दृष्टी रखो सबको सम भाव से देखो किसी से बहुत ज़्यादा इन्वाल मत हो लेकिन उनको मज़ा भी लेना होता है दोके का उनको प्रेम का भी मज़ा लेना होता है तो उसका भी मज़ा है ना दोके का मज़ा है दोके में अच्छली क्या रोना होता है फिर थोड़ी सी ग्रीड भी होती है सांतो ना की चाहता है कि मुझे कोई लोग आ जाया है, सांतुना देदें, बहुत सारे मैटर होते हैं, साकी लोजिकली देखने जाओंगे, तो बहुत ज्यादा अंदर भरा पड़ा है, उसके अंदर से डिमांड होती हैं, सब चीज की इसलिए दोका भी मिलता है, बहुत डिमांड ही नही हैं कि दोके से कैसे बचे हैं, इस डेपरेशन से कैसे बचे हैं, या अब धोका मिल गया है, तो थो यह दोका मिला हो तो यह दवाई वह मत खाना कभी, नीन मिल को लीग यए डेपरेशन की गोली, इसम अउत उतरना, चुप-चाप, किसी गूरू को पहर पकड़ देना, तो कोई अगर सक्षम गुरू होगा उसके पास बैठके ही अपने अपसान्त हो जाएगा या गुरू की कहे पर चल लेना अपना छोड़ देना क्योंकि तुमने अपना चलाए तो तुमें यह मिला तो अब थोड़ा सा गुरू कहने पर चल लो तो हो सकता है कुछ इन सब चीजों से उपर की चीज़ मिल जाए या अगर नहीं इतनी अमहमत हो कि गुरू का साने दे कर चको तो कोई मेडिटेशन वाले कैम्प में जाके एक दिन दो दिन दस दिन वाला तो चाप ध्यानवान कर लो और धिरे धिरे उस ध्यान को अपना एक अंग मना के प्रति दिन की क्रिया का हिस्सा बना दो तो उससे आपको थोड़ा सा लाब मिलेगा और जो आपने कर्म किये हैं उससे अगर सीख लेते हुए चलें तो फिर वो परिस्तिती दुबारा ना जन में ऐसा भी अगर किया जाए तो आगे बचा जा सकता है और डिप्रेशन डिप्रेशन कुछ होता नहीं है डिप्रेशन जैसी चीज कुछ भी नहीं होती यह सा बना हुआ हुआ है जैसे दर्द होता है तो दर्द कुसी एक चीज के इंबैलेंसिस के कारण हो रहा होता है जैसे माल लिजर डी टूटी तो दर्द हो रहा है अब तुमने गोली खाली दर्द की तो तुम्हें वो भुला देगी ना कि दर्द हो रहा है सिर्फ meditation या गुरू करपा या गुरू का अशिरवाद ही कारे करता है इतनी गहराई पर जाके कि आपके शरीर के स्तर से जाके बहुत गहराई पर जहां काम हो रहा है जहां वो गरंथियां आपको हड़ी टूपना कर रही है अकरशित कर रही है depression so called आकरशित कर रही है तो यह अक्छली मन की प्रवर्ति होती है तो जब मन की प्रवर्ति में वो गरंथियां दभी हुई रहती हैं तो आपको इस तरह के अवसादों से अवसादों पर आकरशित पैदा कर देती हैं आप सुद्धा ही आकरशित पैदा करते हैं इसलिए जो भ अगर आपके भीतर यह सेकेंडरी है प्राइमरी कुछ और है तो प्राइमरी वाली चीज पहले होगी न कि पहले मुझे जो है माया मिल जाए उसके बाद इसुर मिल जाए तो माया में चार को में आपकी अवस्था भी ऐसी हो जाएगी कि कुछ नहीं हो सकता, सारे आंगे काम करना बंद कर देंगे, तो क्या मिला, इस संसार में आके वही तो मिला ना धोका अल्टिमेटली, लोगि जब तक जो से रहता है, क्रो से रहता है, उड़ जा रहती है, तो यह लगता है, अमने सब लाठी पड़ेगी, तो पता चलेगी, बहुत सालेंटली पड़ती है, उस सबीकी रॉंक्टे खड़े होगा, उसको देखते ही, उसका प्रियूग है मंतर के साथ, जब मैं सादकों को देता हूं, तो मंतर के साथ प्रियू बताता हूं, कि आप उस दंड को पकड़के, तो स समझ लेजे, बीस, बीस, पचास, पचास, सौसो किलोमेटर बूर तक उसके उचारण से और उस ठोक से पढ़ने वाली चोट, उस धर्दी के भीतर ही नहीं, उपर के भी शक्तियों के सफाय कर देते हैं,